हेलो सिनेफाइल्स, तो कई गोर और वायलेंट सीक्वेंसेस से लेकर बड़े कॉर्पोरेशंस की पैरोडी बनाना और साथ ही कई रियल वर्ल्ड इश्यूज़ को एक फन और सार्केस्टिक वे में दिखाना, ये सब चीज़ें हमें द बॉयज़ शो ने अपने तीन सीजन्स और एक एनिमेटेड स्पिन ऑफ के थ्रू प्रोवाइड करी है, जो हर सीजन के साथ और बेहतर ही होता जा रहा है। वो भी एक ऐसे टाइम में जहाँ पर हमें सुपर हीरो कंटेंट का ख़राब क्वालिटी का काफ़ी ओवरडोज मिल रहा है। और आज हम बात करने वाले हैं इसी द बॉयज़ शो के कुछ इंटरेस्टिंग और maybe even lesser known facts के बारे में, जिससे आपको इस शो के कई एलिमेंट्स का और ज़्यादा कंटेक्स्ट मिलेगा और आप इस शो के आने वाले सीजन्स को और भी ज़्यादा इंजॉय कर पाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस शो और इवन इसके सोर्स कॉमिक का एक ऑब्वियस स्पॉइलर अलर्ट, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो बिना किसी और देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Number one, illusion. तो जैसा आपने शो में देखा ही होगा कि मेनली शो न्यूयॉर्क यूएसए पर ही बेस्ड है, फिर चाहे हम वॉट हेडक्वार्टर्स की बात करें या कुछ और। पर भले ही शो में हमें ये सब न्यूयॉर्क में होता दिखाया और बताया जाता हो, पर रियलिटी में द बॉयज़ शो की ऑलमोस्ट सारी शूटिंग टोरंटो कनाडा में होती है। और जो आप ये बड़ी सी बिल्डिंग वॉट हेडक्वार्टर्स के नाम से देखते हैं, ये एक्चुअली टोरंटो का रे थॉमसन हॉल है। तो बेसिकली यहाँ पर एक स्टूडियो मौजूद है जहाँ पर न्यूयॉर्क जैसा एनवायरनमेंट प्रिपेयर किया जाता है और हमें एज अ ऑडियंस ये दिखाया जाता है कि सब कुछ न्यूयॉर्क में हो रहा है। Number two, Rescued. तो इस शो के एक main creator Eric Kripke the Boys से पहले एक और सक्सेसफुल शो सुपर नेचुरल को बना चुके थे, जो कि सिनेमैक्स के अंडर आया करता था। और क्या आपको पता है कि अमेजॉन प्राइम पर आने से पहले the boys show actually Cinemax ही बनाने वाला था, और अगर ऐसा होता तो शायद ये शो उतना अच्छा नहीं होता जितना आज हम इसे देख रहे हैं। तो बेसिकली 2015-16 के अराउंड द बॉयज़ के को क्रिएटर्स एरिक क्रिपके, इवान गोल्डबर्ग और सेथ रोगन ने सिनेमैक्स के लिए द बॉयज़ शो को पिच किया था, पर थैंकफुली सिनेमैक्स ने इसके लिए मना कर दिया, क्योंकि सिनेमैक्स के पास इस शो में लगने वाले हैवी वीएफएक्स और प्रोडक्शन का पैसा नहीं था। और इसी बात पर एरिक क्रिपके ने एक इंटरव्यू में ये भी कहा कि वो सिनेमैक्स के थैंकफुल है कि उन्होंने उस टाइम इस शो को बनाने से मना कर दिया और हमें इस शो का आइडिया अमेजॉन प्राइम के पास ले जाने का भी मौका दिया, क्योंकि उस टाइम पर भी सिनेमैक्स के पास एक ऑप्शन ये था कि वो द बॉयज़ शो का एक काफ़ी टोन डाउन और बहुत ही चीप वर्जन बना दें, पर सिनेमैक्स ने ऐसा ना करते हुए उन्हें दूसरे स्टूडियोज़ के पास अपने आइडिया को ले जाने का चांस दिया और हमें ये शो अपने फुल पोटेंशियल पर दिख पाया। Number three, inspiration. तो ज़रा इस इमेज को ध्यान से देखिए, ये इमेज एक्चुअली है कॉमिक्स की ह्यूई कैम्बेल की। और अब आप सोचिए किसी ऐसे हॉलीवुड एक्टर के बारे में जिनका चेहरा इससे मिलता हो। सोच लिया? चलो नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। इस ह्यूई का चेहरा आपको मेल खाता मिलेगा एक्टर साइमन पेग से, और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। तो द बॉयज़ कॉमिक्स के क्रिएटर गार्थ एनिस ने ह्यूई का कैरेक्टर साइमन पेग को ही ध्यान में रखकर बनाया था, और एक टाइम पर लाइव एक्शन अडेप्टेशन में साइमन पेग को ही एज ह्यूई कास्ट किया जाने वाला था, पर उस टाइम पर द बॉयज़ पर कोई लाइव एक्शन अडेप्टेशन बन ही नहीं पाया और इस शो के बनने तक साइमन पेग की एज ही कैरेक्टर के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा हो गई। हालांकि इस बात पर शायद हम सब एग्री करेंगे कि जैक क्वेड भी ह्यूई के रोल को बहुत बढ़िया तरीके से निभा रहे हैं, और फिर इवेंचुअली साइमन को ह्यूई का फादर का रोल दे दिया गया। Number four, Noir. तो आपको ये तो पता ही है कि द बॉयज़ में दिखने वाले सुपर हीरो कैरेक्टर्स दूसरे स्टूडियोज़ और कॉमिक्स के सुपर हीरोज़ की पैरोडी हैं, पर इनमें से भी ब्लैक नॉयर एक कदम और आगे जाता है। तो ब्लैक नॉयर थोड़ा थोड़ा डीसी के बैटमैन की पैरोडी है, पर इसके अलावा अगर आप इसके नाम पर भी ध्यान दें तो वो अपने आप में एक और जोक है, क्योंकि नॉयर एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब ब्लैक ही होता है। तो basically black noir actually black word को ही रिपीट करता है, तो ब्लैक नॉयर को आप ब्लैक ब्लैक या नॉयर नॉयर भी कह सकते हैं।
नहीं ओ नहीं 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 तेरे बिन दिल नहीं लगदा।
Number five, improvise. Female या किमिको बॉयज़ टीम की एक इंपॉर्टेंट मेंबर है, स्पेशली इसलिए भी क्योंकि शो में बॉयज़ में से सिर्फ उसी के पास ही कंपाउंड वी की परमानेंट पावर्स हैं जो उन्हें डिफिकल्ट सिचुएशन में सर्वाइव करने में हेल्प करवाती है। तो शो में ये रोल एक्ट्रेस कैरन फुकुहारा ने प्ले किया और यहाँ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि फीमेल या किमिको की कैरेक्टर बोलती नहीं है, जिस वजह से उसे साइन लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ती है। और द बॉयज़ के ऑफिशियल हैंडल से हमें ये पता चला कि कैरन ने जो साइन लैंग्वेज शो में यूज़ करी है वो नॉर्मल ए एस एल या कोई और नोन साइन लैंग्वेज नहीं है, बल्कि उन्होंने खुद एक साइन लैंग्वेज एक्सपर्ट के साथ मिलकर एक नई तरह की साइन लैंग्वेज शो के लिए बनाई है और इससे हमें पता चलता है कि कैरन इस शो के लिए कितनी डेडिकेटेड है। Number six, American dream. Show में homelander एक प्योर अमेरिकन कैरेक्टर है जो पैदा होने से लेकर अभी तक यूएसए में ही रहा और पला बड़ा है। उसके अलावा बची बुची कसर वॉट ने पूरी कर रखी है जो homelander को अमेरिकन पेट्रियोटिज्म से हमेशा लपेट कर रखती है ताकि homelander अमेरिकन्स का फेवरेट बना रहे और इसके लिए वो हमेशा homelander को एक आइडियल अमेरिकन की तरह बनाकर रखते हैं। तो इस तरह के डिस्क्रिप्शन में फिट होने के लिए आप और मैं शायद ये सोचेंगे कि किसी अमेरिकन एक्टर को ही इस रोल में कास्ट कर लिया जाए ताकि वो अमेरिकन एक्सेंट, वो लुक वगैरह आ पाए, पर इस शो की कास्टिंग टीम ने ऐसा नहीं किया और मैं इस बात के लिए उनका थैंकफुल हूँ क्योंकि Antony Starr as Homelander is just perfect. हालांकि यहाँ मैं आपको ये फैक्ट बताना चाहूँगा कि एंटनी स्टार एक्चुअली एक न्यूजीलैंडर है। यही नहीं, शो में बिली बुचर भी एक इंग्लिश या ब्रिटिश कैरेक्टर है जिसका रोल अगेन एक न्यूजीलैंडर कार्ल अर्बन कर रहे हैं। तो आई डोंट थिंक कि ऑलरेडी कोई इन कास्टिंग से नाराज़ होगा, बट ये फैक्ट जानकर और ये देखकर कि ये एक्टर्स अपना रोल कितना परफेक्टली निभा रहे हैं, इन एक्टर्स के लिए respect plus plus. Number seven, change. तो सुपर हीरो शोज़ और मूवीज़ के लिए कॉमिक्स ही हमेशा एक प्राइमरी सोर्स होता है, पर यूजुअली क्रिएटर्स एक यूनिकनेस देने के लिए कुछ बेसिक चीज़ों को छोड़कर कैरेक्टर्स में कॉमिक्स के मुकाबले काफ़ी Change ले आते हैं और इसमें द बॉयज़ शो भी शामिल है। तो कुछ कैरेक्टर्स की स्टोरी लाइन और ओवरऑल पर्सनैलिटी को काफ़ी Change करने के अलावा कई कैरेक्टर्स का तो जेंडर ही कॉमिक्स से बिल्कुल अपोजिट कर दिया गया है। इस लिस्ट में पहला नाम आता है मैलरी का। तो कॉमिक्स में मैलरी एक मेल कैरेक्टर होता है जिसका पूरा नाम ग्रेग मैलरी है, जबकि शो में इस कैरेक्टर का नाम ग्रेस मैलोरी कर दिया गया है और एक फीमेल कैरेक्टर बना दिया गया है। उसके अलावा नाजी स्टॉर्मफ्रंट भी कॉमिक्स में एक मेल कैरेक्टर था जिसे शो के लिए अगेन एक फीमेल कैरेक्टर बना दिया गया। वहीं कॉमिक्स में मौजूद विक्टर न्यूमन को भी शो के लिए विक्टोरिया न्यूमन बना दिया गया। और अगर आप सोच रहे हैं कि अरे भाई इनकी लड़कों से क्या दुश्मनी है जो लड़कों को लड़कियां बनाए जा रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अगले एग्जाम्पल में कॉमिक्स के मेल कैरेक्टर को फीमेल कैरेक्टर में तब्दील कर दिया गया था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ स्टिलवेल की, जो कॉमिक्स में जेम्स स्टिलवेल से शो में मैडलिन स्टिलवेल बन गई। लेट्स सी आगे के सीजन्स में ये और किस किस का जेंडर Change करते हैं। Number eight, recast. Homelander के सन रायन के पास laser vision, super human strength और हियरिंग होने के साथ साथ अपना भेष बदलने की भी पावर्स है, इसलिए वो सीज़न वन के लास्ट एपिसोड में ऐसा दिखने के बाद सीज़न टू के बाद से ऐसा दिखने लग गया। <laughs> मजाक कर रहा हूँ। तो हमारा एट्थ फैक्ट रायन बुचर की रिकास्टिंग के ऊपर ही है। तो फर्स्ट सीजन में हमें इस रोल में पार्कर कॉर्नो दिखे थे, जिनका बाय द वे इस शो के साथ ही एक्टिंग डेब्यू हुआ था, जबकि सेकंड सीजन से अभी तक इस रोल में हम कैमरन क्रोवेटी को देख रहे हैं।
तो इस रिकास्टिंग का कोई ऑफिशियल रीज़न तो आज तक नहीं दिया गया है, पर इसका एक मेन रीज़न यही अज्यूम किया जाता है कि जैसे मैंने आपको बताया कि द बॉयज़ ही पार्कर का एक्टिंग डेब्यू था, तो हो सकता है कि फर्स्ट सीजन में तो उन्हें एक छोटी सी क्लिप में एक्ट करने के लिए कास्ट कर लिया गया हो, पर जब क्रिएटर्स को रियलाइज़ हुआ कि उन्हें रायन का रोल नेक्स्ट सीजन से बढ़ाना है तो कैमरून के पास चले गए, क्योंकि कैमरून इस शो से पहले ऑलरेडी कुछ जगह काम कर चुके थे और इससे इस टाइप के रोल के लिए क्रिएटर्स ने एक एक्सपीरियंस एक्टर के साथ जाना ही बेहतर समझा। वैसे आप भी कमेंट्स में इस रिकास्टिंग के पॉसिबल रीजंस गेस कर सकते हैं। Number nine, sea food. Show में डीप के कैरेक्टर को एक ऐसा सुपर हीरो दिखाया गया है जिसमें कई सारी बुराइयां हैं, लेकिन इतनी बुराइयों के बीच में भी उसमें एटलीस्ट एक अच्छी बात ज़रूर है कि उसे सी क्रिएचर्स पसंद है और वो अपनी तरफ से जितना हो सकता है उतना उन्हें प्रोटेक्ट करने की भी कोशिश करता है। वो बात अलग है कि वो उसमें सक्सेसफुल नहीं हो पाता है। खैर, डीप का रोल करने वाले एक्टर चेस क्रॉफर्ड एक्चुअली इसके बिल्कुल अपोजिट है, क्योंकि जहां एक तरफ डीप Sea Food खुद खाना तो दूर की बात दूसरों को भी खाने नहीं देना चाहेगा, वहीं दूसरी तरफ एक्टर चेस एक Sea Food लवर हैं जिन्हें सी क्रिएचर्स को खाना काफ़ी पसंद है। उसके अलावा चेस ने एक इंटरव्यू में ये भी बताया कि उन्हें द बॉयज़ शो में आने के बाद से ही कई एक्वामैन फैंस से काफ़ी हेट मिलती है कि वो एक तरह से अपने पोर्ट्रेयल से एक्वामैन के कैरेक्टर की इमेज ख़राब कर रहे हैं, लेकिन चेस का कहना है कि इस हेट से उन्हें बुरा नहीं लगता, उल्टा उन्हें तो time to time Aquaman fans को और चिढ़ाने में मज़ा आता है। तो मुझे तो सबसे पहले उन लोगों पर ही हंसी आ रही है जो एक फिक्शनल कैरेक्टर को डिफेंड करने के लिए एक असली इंसान को ही हेट कर रहे हैं।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
Number ten, swapped. अभी हमने सेवन्थ पॉइंट पर बात करी थी कि कैसे कॉमिक्स से शो में पहुंचते हुए कई कैरेक्टर्स के जेंडर को चेंज कर दिया गया, लेकिन जेंडर के अलावा कई कैरेक्टर्स के कुछ यूनिक ट्रेट्स या क्वालिटीज़ को भी कॉमिक्स के कंपैरिजन में शो में स्वैप कर दिया गया है, यानी कि दो कैरेक्टर्स की कुछ यूनिक बातें कॉमिक्स के कंपैरिजन में शो में इंटरचेंज कर दी गई है। जैसे एग्जाम्पल के लिए कॉमिक्स में डीप एक ब्लैक एथनिसिटी का आदमी होता है जिसे हमेशा अपने पैसों और स्टेटस की चिंता रहती है, जबकि ए ट्रेन एक वाइट एथनिसिटी का मिसोजिनिस्टिक आदमी होता है जो स्टारलाइट को भी हरेस करता है। पर शो में जैसा आपने देखा ही है कि स्टारलाइट को डीप ने हरेस किया था और यहाँ पर वो एक वाइट आदमी है, जबकि ए ट्रेन एक ब्लैक आदमी है जिसे अपने पैसों की चिंता रहती है। पर इस पॉइंट का सबसे बड़ा असर हमें दिखा है एम एम और homelander के कैरेक्टर्स में। तो कॉमिक्स में एम एम का असली नाम बैरन वॉलिस होता है, जिस पर कंपाउंड we का साइड इफेक्ट हो जाता है, जिस वजह से उसे रेगुलर इंटरवल पर अपनी माँ का दूध चाहिए होता है और इसलिए उसका नाम मदर्स मिल्क या एम एम पड़ता है। पर शो में एम एम का असली नाम ही मार्विन मिल्क है, जिसका शॉर्ट एम एम बनता है। उसके अलावा एक इंटरव्यू में एरिक क्रिपके ने यह भी बताया था कि भले ही बुचर इस टीम का लीडर हो, पर एम एम इस टीम को एक साथ होल्ड करके रखता है और एक मदरली फिगर की तरह काम करता है, जिस वजह से शो में बाकी बॉयज़ के मेंबर उसे मदर मिल्क बुलाते हैं। तो अभी तक तो शो ने कॉमिक्स से काफ़ी हटकर एम एम के कैरेक्टर को शो किया है और एम एम की इस क्वालिटी को उन्होंने शो में homelander को दे दिया है, जिसका कॉमिक्स में ऐसी किसी फैंटेसी से कोई लेना देना नहीं था। तो ये चेंजेस थोड़े आउट ऑफ द बॉक्स पर काफ़ी इंटरेस्टिंग थे। तो ये थी वीडियो द बॉयज़ शो से रिलेटेड कुछ इंटरेस्टिंग और maybe even lesser known facts के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। उसके अलावा अगर आपको कुछ और इंटरेस्टिंग और लेसर नोन फैक्ट्स इस शो के बारे में पता हो तो उन्हें भी हमारे साथ कमेंट्स में ज़रूर शेयर करना, या आप इस वीडियो या चैनल के बारे में कुछ और बताना चाहें तो उसे भी कमेंट्स में ज़रूर लिखना। और एट लास्ट अगर चैनल पर पहली बार आ रहे हो या अभी तक subscribe ना किया हो तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना। तो आज के लिए बस इतना ही। So thank you for watching Cinephiles, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।